अब बच्चों ये है ट्वेंटी एट क्वेश्चन, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। कह रहा है from a two points A and B on the same side of a building. यहाँ पे एक बिल्डिंग बना लेता हूँ मैं, और एक यहाँ पे same side of the building दो पॉइंट्स है जो कि है ए एंड बी, ठीक है। और एंगल ऑफ एलिवेशन भी इनके दे रखे हैं, ये ए है ये बी है, और इन दोनों की जो एंगल ऑफ एलिवेशन है वो बच्चों ये एक थर्टी डिग्री एक सिक्सटी डिग्री। तो आप बताओ यहाँ पे क्या रखना पड़ेगा? ऑब्वियस सी बात है बिल्डिंग के जो सामने पे होता है बड़ा एंगल होता है सिक्सटी डिग्री, यहाँ पे थर्टी डिग्री, ठीक है जी। And the height of a building is ten metre, यहाँ पे टेन मीटर की इसकी हाइट है। और बोल रहा है ए बी के बीच का डिस्टेंस निकालना है, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस निकालना है, ये वाला पार्ट निकालना है मुझको। काफ़ी ईजी है बच्चों, इसका नाम दे देता हूँ मैं A B, sorry A B तो है यहाँ पे ए बी, यहाँ पे मैं सी और यहाँ पे डी दे देता हूँ, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, पहले मैं क्या करता हूँ, इसको लेता हूँ, डी सी बी को लूँगा, फिर डी सी ए को लेता हूँ, और देखिए इसका सॉल्यूशन निकालते हैं काफ़ी इजीली, है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे पहले मैं लेता हूँ in triangle D C B, in triangle D C और बी, डी सी बी लिया in triangle D C B, तो देखिए tan sixty degree equals to perpendicular upon base, तो परपेंडिकुलर है मेरे पे डी सी, तो टेन सिक्सटी की वैल्यू मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ under root three equals to perpendicular है मेरे पे डी सी, बेस है मेरे पे बी सी, ठीक है। तो जो मेरे पे डी सी होने वाला है, डी सी कितना है बच्चों, टेन मीटर, तो देखिए under root three equals to ten upon B C. इस बी सी को मैं इधर ले जाता हूँ, इसको मैं नीचे ले आता हूँ, तो ये हो जाएगा B C equals to ten under root three, ठीक है। बी सी कितना आ गया मेरे पास, टेन अंडर रूट थ्री। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, इसको रैशनलाइज कर देता हूँ, तो ten under root three upon three is my B C. तो बी सी क्या है मेरे पे, पहली इक्वेशन आ गई, this is my equation one. तो बी सी क्या हो गया मेरे पे, यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ ten under root three upon three, ठीक है। अब मुझे क्या निकालना है, ये पूरा निकालना है। अब इस पूरे ट्राइंगल को मैं लेता हूँ, ठीक है। अब बच्चों मैं बड़ा वाला ट्राइंगल लेता हूँ, ए डी सी, बड़ा वाला ट्राइंगल। तो देखो tan thirty degree equals to perpendicular क्या है बच्चों मेरे पे, डी सी, और बेस क्या है मेरे पे बच्चों, A B plus B C, है ना। तो बस टेन थर्टी डिग्री क्या होता है बच्चों, one upon under root three equals to D C मेरे पे टेन, ए बी कितना है बच्चों वही तो मुझे निकालना है, और बी सी मेरे को गिवन है पर मैं अभी लिखूंगा नहीं, नहीं तो आप घबरा जाओगे, है ना। तो इसको मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूँ, तो देखिए हो जाएगा A B plus B C equals to ten under root three, ठीक है। और अब देखो मैं बी सी की वैल्यू अब रखता हूँ, तो बी सी की वैल्यू क्या थी बच्चों, बी सी की वैल्यू थी ten under root three upon three. तो मैं लिख लेता हूँ A B plus B C की वैल्यू रखता हूँ यहाँ पे, तो ये हो जाएगा ten under root three upon three Equals to ten under root three. तो अब मैं क्या करता हूँ बच्चों, ये प्लस का है, इधर आके हो जाएगा माइनस का, तो जो ए बी हो जाने वाला है हो जाएगा ten under root three minus ten under root three upon three. LCM ले लेते हैं जी इसका थ्री, तो ये हो जाएगा thirty under root three minus ten under root three. कितना ईजी हो गया तो, which is A B. अब ए बी क्या हो गया बच्चों, देखिए टेन में से थ्री माइनस किया, टेन में थर्टी में से टेन माइनस किया तो हो जाएगा twenty under root three upon three. अब देखो twenty under root three upon three हो गया अब तो ये सॉल्व। तो देखिए twenty into one point seven, one point seven two upon three, ठीक है। अब इसको आप फर्दर सॉल्व करोगे तो ये हो जाएगा कितना, आ, ये हो जाएगा, इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर आने वाला है eleven point five four zero metre, और यही मेरा ए बी है, यही मेरा इन दोनों के बीच के डिस्टेंस है eleven point five four, zero metre, है ना। कितना इजी हो गया ये क्वेश्चन। नेक्स्ट करते हैं अब।